हेलो एवरीवन, तो देखिए आज हम superposition theorem की हेल्प से ये जो हमारे पास सर्किट है, इस सर्किट में इस आर की वैल्यू निकालेंगे। मतलब ये जो यहाँ पर रेजिस्टेंस कनेक्टेड है इसकी वैल्यू को हम निकालेंगे जब इस पूरे सर्किट में हमारे पास दो एम्पियर का करंट सोर्स एक्ट करेगा और सिक्स वोल्ट का यहाँ पर वोल्टेज सोर्स एक्ट करेगा। कहने का मतलब क्या है कि जब हमारे पास दो सोर्सेज एक्ट करेंगे इस सर्किट में तो हमारे पास इस रेजिस्टेंस की वैल्यू हमें निकालनी है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करते हैं भाई, superposition theorem का सबसे पहला स्टेप ये होता है कि कोई भी एक सोर्स को लेकर चलते हैं और दूसरा जो सोर्स होता है या फिर बाकी जो सोर्स होते हैं उनको हम जीरो करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम दो एम्पियर के करंट सोर्स को लेकर चलेंगे और ये जो वोल्टेज सोर्स यहाँ पर है इसको जीरो करेंगे। तो वोल्टेज सोर्स को जीरो करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, इसको शॉर्ट करना पड़ता है। तो हमारा जो सर्किट है वो ये सर्किट कुछ इस तरीके का हो जाएगा। देखो यहाँ पर दो एम्पियर का करंट सोर्स है तो ये तो इसी तरीके से रहेगा, और यहाँ पर हमारे पास एक रेजिस्टेंस कनेक्टेड है, ये दूसरा रेजिस्टेंस कनेक्टेड है, यहाँ पर एक और रेजिस्टेंस कनेक्टेड है और यहाँ से इसको हम शॉर्ट कर रहे हैं, मतलब ये जो वोल्टेज सोर्स है इसको शॉर्ट कर रहे हैं। और यहाँ पर जो रेजिस्टेंस है इसकी वैल्यू हमने आर रखी है, मतलब ये हमें निकालना है। ठीक है, और यहाँ पर इस रेजिस्टेंस की वैल्यू है बारह ओम, और यहाँ पर हमें बताया है कि भाई ये जो बारह ओम का रेजिस्टेंस है ना, इसके थ्रू एक एम्पियर की करंट फ्लो करती है, ये हमें दिया है। ठीक है, तो एक एम्पियर की करंट जो है वो यहाँ से फ्लो करती है इस बारह ओम रेजिस्टेंस से, और यहाँ पर ये जो रेजिस्टेंस लगा है इसकी वैल्यू है वन ओम की। अब देखो यहाँ पर हमारे पास करंट सोर्स है दो एम्पियर का, तो दो एम्पियर की करंट यहाँ से इस तरीके से फ्लो करेगी और जैसे ही वो यहाँ पर पहुंचेगी तो यहाँ से देखो हमें दिया है कि भाई एक एम्पियर की करंट जो है इस बारह ओम रेजिस्टेंस से फ्लो करती है। तो यहाँ से तो दो एम्पियर की करंट आ रही है ना, तो एक एम्पियर अगर यहाँ जा रही है तो एक एम्पियर कहाँ जाएगी, इस आर ओम के रेजिस्टेंस से होके फ्लो करेगी, है कि नहीं है। अब देखो ये हमें पता लग गया कि यहाँ पर जो आर ओम का रेजिस्टेंस होगा, इसकी जो यहाँ से जो करंट फ्लो करेगी वो होगी एक एम्पियर की। अब देखो यहाँ पर जो बारह ओम है और ये वाला जो रेजिस्टेंस है ये आपस में क्या है, पैरेलल में है, है कि नहीं है। तो जो वोल्टेज हमारे इस बारह ओम रेजिस्टेंस के अक्रॉस में होगी वही वोल्टेज हमारी इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस में भी होगी। तो देखो यहाँ पर जो वोल्टेज होगी इस बारह ओम के रेजिस्टेंस के अक्रॉस में वो कितनी होगी, देखो V बराबर होता है I into R, तो करंट हमें पता है एक एम्पियर के इसके थ्रू फ्लो करती है, तो एक एम्पियर लिखेंगे, मल्टीप्लाई बाय रेजिस्टेंस कितना है बारह ओम, तो बारह यहां पर लिखेंगे, तो वोल्टेज हमारे पास हो जाएगी बारह वोल्ट। यानी कि ये जो हमारे पास 12 ओम का रेजिस्टेंस है, इसके अक्रॉस में वोल्टेज कितनी मिली हमें, 12 वोल्ट की मिली। It means ये दोनों पैरेलल में है, ये वाला रेजिस्टेंस भी और ये वाला रेजिस्टर भी आपस में पैरेलल में है, तो यहाँ पर जो वोल्टेज होगी वही वोल्टेज यहाँ पर होगी। तो हमें पता लग गया कि भाई ये वाले रेजिस्टर के अक्रॉस में भी क्या वोल्टेज होगी, 12 वोल्ट की होगी। ठीक है, तो V बराबर होता है I into R, मतलब वोल्टेज बराबर होता है करंट इंटू रेजिस्टेंस। तो करंट हमें पता है कि 1 एम्पियर की इस रेजिस्टर से होके फ्लो करेगी, तो 1 लिखेंगे, मल्टीप्लाई बाय are को ऐसे ही रखेंगे। ठीक है, और वोल्टेज हमें पता लग गया कि भाई 12 वोल्ट यहाँ पर वोल्टेज होगी इस वाले रेजिस्टर के अक्रॉस में, तो यहाँ पर 12 लिखेंगे। अब यहाँ से देखो ये आर क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा 12 ओम। तो हमें पता लग गया कि जब हमारे पास 2 एम्पियर का यहाँ से करंट सोर्स जो है वो एक्ट करेगा सर्किट में, तो यहाँ पर इस रेजिस्टेंस की यहाँ पर वैल्यू आती है उस टाइम 12 ओम। ठीक है, अभी सिर्फ एक सोर्स से ही हमें यह पता लगा है, अभी हम दूसरे सोर्स से देखेंगे और फिर, फिर हम फाइनलाइज करेंगे कि भाई यहाँ पर एक्चुअली इस रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या होगी। ठीक है, तो अभी हमें फिलहाल के लिए पता लग गया कि जब 2 एम्पियर का यहाँ पर करंट सोर्स एक्ट करेगा तो हमारे पास ये जो आर की वैल्यू यहाँ पर आएगी, मतलब रेजिस्टेंस की जो वैल्यू होगी वो होगी 12 ओम। तो इसको हम यहाँ पर लिखते हैं 12 ओम। ठीक है, अब हम दूसरा सोर्स लेकर चलते हैं। देखो अब हम क्या करेंगे कि ये 6 वोल्ट का जो वोल्टेज सोर्स है इसको लेकर चलते हैं और ये जो करंट सोर्स है इसको हम जीरो करेंगे। तो करंट सोर्स को जीरो करने के लिए हम क्या करते हैं, इसको ओपन करते हैं। तो जब यहाँ से इसको ओपन कर देंगे तो यहाँ से आगे कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगी। तो it means हमारा जो सर्किट है ना वो ओनली इतना रहेगा, यहाँ से आगे ये वाला इतना पार्ट हमारे पास रहेगा, है कि नहीं है। तो हम इसको फिर से रिड्रा करते हैं, यहाँ पर जो सर्किट हमारे पास बनेगा, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस रहेगा 12 ओम का, यहाँ पर एक और रेजिस्टेंस होगा और ये यहाँ से एक वोल्टेज सोर्स यानी 6 वोल्ट का जो वोल्टेज सोर्स है, और यहाँ पर रेजिस्टेंस हम ये यहाँ पर आर दिया है, हमारे पास आर दिया है ना, और ये जो हमारे पास 12 ओम का रेजिस्टेंस है यहाँ से करंट की वैल्यू दी है 1 एम्पियर। अब देखो ये जो सर्किट है ये एक सीरीज सर्किट बन गया, तो जो अगर यहाँ से 1 एम्पियर की करंट फ्लो करती है 12 ओम से, तो इसका मतलब ये वाले रेजिस्टर से भी कितनी करंट फ्लो कर रही होगी, 1 एम्पियर की ही फ्लो कर रही होगी, क्योंकि सीरीज में, सीरीज सर्किट में करंट जो है वो कहीं से भी डिवाइड नहीं होती है। ठीक है, तो देखो V बराबर होता है I into R, यानी करंट मल्टीप्लाई बाय रेजिस्टेंस। तो V हमें पता है यहाँ पर कितनी है वोल्टेज, 6 वोल्ट, तो 6 लिखेंगे बराबर करंट कितनी है यहाँ से 1 एम्पियर की फ्लो करेगी अभी, तो 1 लिखेंगे और मल्टीप्लाई बाई इस R को इसी तरीके से रखेंगे। ठीक है, तो R बराबर हमारे पास हो जाएगा 6 ओम।
ठीक है, यानी कि जब हमारे सर्किट में ये जो 6 वोल्ट का सोर्स कनेक्टेड होगा तो उस टाइम पर हमारे पास यहाँ पर जो रेजिस्टेंस की वैल्यू होगी वो कितनी होगी, 6 ओहम की होगी। तो अब हमें पता लग गया कि जब हमारे पास 2 एम्पियर का करंट सोर्स लगा होगा सर्किट में तो हमें जो रेजिस्टेंस मिलता है वो 12 ओहम का मिलता है। ठीक है, और जब हमारे पास 6 वोल्ट का सोर्स कनेक्टेड होता है इस सर्किट में तो हमारे पास जो रेजिस्टेंस की वैल्यू मिलती है वो मिलता है कितना, 6 ओहम का। तो देखो अब हम डायरेक्शन को देखेंगे। देखो इस 2 ओहम के चलते जो हमारे पास करंट यहां से फ्लो करती है उसकी डायरेक्शन कुछ इस, इस यहां से, मतलब इस डायरेक्शन में है कि नहीं है, और यहां से 6 वोल्ट से जो हमारे पास करंट की डायरेक्शन होगी वो कुछ इस डायरेक्शन में होगी, है कि नहीं है। तो ये क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में है, तो क्या हो जाएंगे, माइनस हो जाएंगे। यानी कि 12 ओहम जो हमारे पास रेजिस्टेंस आया उसमें से हम 6 ओहम को घटा लेंगे, मतलब माइनस कर लेंगे, तो हमारे पास क्या आ जाएगा टोटल रेजिस्टेंस, यानी फाइनल रेजिस्टेंस आप इसको बोल सकते हो, 12 ओहम माइनस 6 ओहम क्या हो जाएगा, 6 ओहम। ठीक है, तो ये हमारे पास यहाँ पर रेजिस्टेंस निकल गया 6 ओहम का। यानी कि जब हमारे पास 2 ओहम का यहाँ पर करंट सोर्स और 6 वोल्ट का वोल्टेज सोर्स लगा होगा, यानी ये दो सोर्सेज जब हमारे सर्किट में लगे होंगे तो यहाँ पर जो रेजिस्टेंस की वैल्यू होगी वो होगी 6 ओहम का यहाँ पर रेजिस्टेंस लगा होगा। ठीक है, सो I hope कि आपको ये क्लियर हो चुका होगा। So thank you very much.